दोस्तों, आप व्रतों में आलू और कूटू खा खा कर बोर हो गए हो तो आज हम आपके लिए लाए हैं नई स्वीट डिश शकरकंदी के पुए। ये बनाने बहुत ही आसान है तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं।
चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और यदि मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें।
ये मैंने एक शकरकंदी ली है, इसके दो पीस करके मैंने उबाल ली थी क्योंकि ये बड़ी थी शकरकंदी। और अब इसे हम छीलेंगे। ये दोनों पीस मैंने छील लिए हैं। अब इसको मैसर से मैश करेंगे। आपके पास मैसर ना हो तो हाथ से भी मैश कर सकते हैं। और एक बाउल मैंने ये singhadi ka aata लिया है, इसको डाल दिया है मैंने इसमें। इसको मिक्स करेंगे अब। अब इसमें मैंने आधे बाउल मैंने चीनी डाली है, मैं चीनी थोड़ी ही डाल रही हूँ। आप अगर मीठा ज़्यादा पसंद करते हो तो ज़्यादा चीनी डाल लें, क्योंकि शकरकंद भी मीठी होती है और आटा भी थोड़ा मिठास लिए होता है इसका। अब इसको सबको मिक्स कर देंगे। और ये मैंने दूध लिया है, आप इसमें पानी भी डाल सकती हैं। और इसको एक आटे के पुआ जैसे बनाते हैं उस तरह से घोल तैयार करेंगे। तो मैंने इसमें दूध डाल दिया है, थोड़ा दूध और डालेंगे। अब इसमें मैंने ये खरबूज की मींग ली है। मेवा आप अपने इच्छा अनुसार डाल लें। ये नारियल है कसा हुआ सूखा, और ये इलायची पाउडर डाल रही हूँ सफ़ेद वाली। अब इन सबको मिक्स कर देंगे। मैं हाथ से मिक्स कर रही हूँ इसे। थोड़ा पेस्ट टाइट है तो थोड़ा दूध और डाल रही हूँ मैं। बचा हुआ दूध भी मैंने डाल दिया। ये देखिए इस तरह से मैंने पेस्ट बना लिया है। ये आधी गिलासी मैंने पहले लिया था दूध और आधी फिर दोबारा से लिया है मैंने, तो एक गिलासी दूध मैंने इसमें डाल दिया है। अब इसको पाँच मिनट के लिए रेस्ट के लिए रख देते हैं। पाँच मिनट रखे हुए हो गए हैं हमारे घोल के लिए। अब इसे मिक्स करेंगे हम।
घी को मैंने गर्म होने रख दिया था। अब थोड़ा सा डाल के देखेंगे कि घी हुआ है गर्म हमारा नहीं। ये सिक कर देखिए ऊपर आ गया है, घी गर्म हो गया है हमारा। अब आप इस तरह से चम्मच से भी डाल सकते हैं। मैं हाथ से बना रही हूँ ये पुए। इस तरह से घी में छोड़ दिया। इसी तरह से हम पुए को बनाते जाएंगे। बस इतने ही डालेंगे हम एक बार में। अब इन्हें हम हल्की आंच पर पकने देंगे और तब तक नहीं छेड़ेंगे जब तक ये सिक्कर ऊपर नहीं आ जाते। ये देखिए सिक्कर ऊपर आ गए। अब इन्हें हम पलट देते हैं। अब इन्हें उलट पुलट कर सेकेंगे हम। ये देखिए हमारे पुआ बनकर तैयार हो गए। अब इन्हें निकाल लेते हैं हम। ये देखिए कितना सुंदर कलर आया हमारे पुआ का। अब हम इसी तरह से दूसरा बैच बनाएंगे। अब इसी तरह से ये भी अब सिक्कर ऊपर आ गए हैं। अब इनको हम पलट देंगे। ये दूसरा बैच भी सिककर तैयार है, हम इनको भी निकाल लेंगे बाहर। थोड़ी देर करछुली पर रोक कर रखेंगे ताकि इनका एक्स्ट्रा घी निकल जाए। अब इसी तरह से हम बाकी पुआ भी सेक लेंगे। ये देखिए दोस्तों, हमारे शकरकंदी के पुए बनकर तैयार हैं। ये खाने में बहुत ही लाजवाब और टेस्टी है और झटपट बनकर तैयार हो गए। तो दोस्तों, इनको एक बार ज़रूर बनाइए और कमेंट में बताइए कि कैसे बने और अधिक से अधिक मेरी वीडियो को शेयर कीजिए।